अगर यह पाकिस्तान जाता है तो इसे इंडिया वापस नहीं आने देंगे बारत माता की जाए बारत माता की जाए बारत माता की जाए इंकलाव जिन्दाबाद अभी अपने पोस्टर जलाया है फैजान अंसारी का क्या है इसके पीछे का मुद्दा क्या है देखिए मैं पताना चाहूंगा मैं पंडित सौरव मिष्रा ड्रामन होने के नाते मैं यह दावा करना चाहता हूं कि यह जो फैजान लड़की है जो टिक टॉक पर भी वाइरल होई है तो यह इससे निकाय करना चाहरा है तो हम यह चाहते हैं सौरव मिष्रा का दावा यह है कि यह वंदा अगर पाकिस्तान जाता है तो यह इंडिया में वापस कभी नहीं आना चाहिए क्योंकि हमारे जो भी पाकिस्तानी सिं अगर यह पाकिस्तान जाता है तो इसे इंडिया वापस कभी नहीं आने देंगे तो हम सब लोगों ने प्लैन किया है कि ऐसा हम नहीं होने देंगे और देश को जागरूप करने की कोशिश कर रहे हैं आप लोग भी सारे लोग सपोर्ट कीजी हम लोगों को पोस्टर अभी आपने जलाया है उनका मैं यही कहना चाहूंगा कि ऐसे लोग इंडिया में रहने ही नहीं चाहिए यह इंडिया में रहने के लाये के नहीं है यह देश द्रोही हैं और इनको पाकिस्तान अगर यह जाते हैं तो वहीं कहीं रह जाएं इंडिया में कदम सुनने में आया कि 59 लाग 15 लाग जो भी देना चाह रहे थे तो ये इंडिया के लड़कियों को दो ना पाकिस्तानी लड़की से निकाई क्यों करना चाहते हैं मुझे इसका जवाब चाहिए फैजा नंसारी मैं आप से सवाल पूछ रहा हूं क्यों इंडिया में क्या लड़क रही हैं क्यों ऐसा कर रहे हैं जब हमने पाकिस्तान के कलाकारों को जो पाकिस्तान के कलाकार हैं सिंगर से उनको इंडिया में अनुमती नीदी उनको बैन किया है तो फिर ये इंडिया में रहके ऐसा क्यों कर रहे हैं इनको भी बैन करना चाहिए अगर ये फैजान अंसारी नाम का व्यक्ति अगर जाता है पाकिस्तान तो सौरभ मिश्रा पंडित में ब्राह्मन होने के नाते यह दावा करता हूं कि यह दुबारे इंडिया में वापस कदम भी नहीं रख सकता है बिल्कुल यह बहुत गलत है और मैं तुनिशा जी के बारे में क्या वोलू हूं सबसे पहले तो जो इनका जो ब्रेक अप हुआ है 15 दिन पहले इनका ब्रेकप हुआ ता और यह क्या नाम था उस बंदे का मुस्लिम बंदा था udससे उससे उसका प्रेंप पिर HC का मामला चल रहा था जो भी चल रहा था और इसका ब्रेक अप हुआ उसके बाद से और उस लड़की ने सोसाइट कर लिया तो मैं यही कहना चाहरा हूं कि इस तरह कि जो आए दिन घटनाएं हो रहे हैं हिंदू मुस्लिम को लेके यह निकाह करना और यह सब चीजें बंद करो य यही कहना चाहूंगा अगर फैजान अन्सारी पाकिस्तान जाता है तो यह दोबारा इंडिया में नहीं आना चाहिए फैजान अनसारी मुर्दाबाद फैजान अनसारी मुर्दाबाद इसे हम